हे गाइस फाइनली तुम सभी लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ होने वाला है। जी हाँ गाइस, आज होने वाला है हमारा ओ बी थर्टी नाइन का अपडेट। एंड गाइस आज की इस वीडियो में मैं तुम लोगों को बताऊंगा O B thirty nine update के अंदर मतलब आज किन किन का free fire account unban होने वाला है एंड तुम लोगों को पता कैसे चलेगा कि तुम्हारा free fire account unban हो रहा है। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जो जो चीज़ मैं तुम लोगों को समझाऊंगा एंड जो जो स्टेप बताऊँगा ये तुम लोग पूरा दिन आज फॉलो करना, नहीं तो भाई तुम्हारा भी अकाउंट अनबैन नहीं हो सकता है, बिकॉज बहुत सारा रीज़न वगैरह है जो तुम लोगों को समझना है, अभी मैं तुम लोगों को समझाऊंगा। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। एंड गाइज उससे पहले तुम लोगों से मेरा एक छोटी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना एंड चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो ज़रूर करना सब्सक्राइब। गाइस फास्ट फुल मैं तुम सभी लोगों को एक चीज़ में क्लियर कर दूं, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, स्किप कर करके मत देखना। बहुत सारे लोग स्किप करके देखते हैं इसलिए कुछ भी उन लोगों को समझ में भी नहीं आता है। सो गाइस जैसे कि तुम लोगों को पता है आज है हमारा मेंटेनेंस ब्रेक ओ बी थर्टी नाइन का अपडेट एंड आज के इस वीडियो में तुम लोगों को पता लगने वाला है इस अपडेट के अंदर किन किन का free fire account unban हो रहा है। एंड पिछले तीन चार वीडियो में मैंने तुम लोगों को पी डी एफ लिस्ट भी प्रोवाइड करा दिया सबको एंड मैंने तुम लोगों को खुद बोला था हेल्प सेंटर में and Garena free fire official जो मेल आईडी है वहाँ पर जाके प्रॉपर तरीके से रिक्वेस्ट सबमिट करो। सो इस वीडियो में जो चीज़ मैं तुम लोगों को बताने ये तुम लोग अच्छी तरीके से समझना है, क्योंकि guys O B thirty nine update के अंदर बहुत सारे लोगों का आईडी अनबैन हो रहा है इस अपडेट के अंदर स्पेशल, क्योंकि मैंने तुम लोगों को खुद बोला था ओ बी थर्टी नाइन का जो पी डी एफ लिस्ट है उसके अंदर जितने भी बंदे का नाम आया है बहुत ही ज़्यादा आया है। तुम लोग समझ लो एटी परसेंट लोगों का free fire ID unban हो रहा है इस अपडेट के अंदर। सो तुम लोगों को करना क्या है और तुम लोगों को समझना है, मैं तुम लोगों को अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ अभी। तो ट्रिक नंबर वन, अभी के टाइम पे अगर तुम लोगों ने फ्री फायर हेल्प सेंटर में जाके अगर रिक्वेस्ट वगैरह सबमिट किया है तो अच्छी बात है। जितने भी मैंने मेल वगैरह तुम लोगों को बोला था, गरेना फ्री फायर का एक मेल आईडी है free fire at the rate Garena dot com, वहाँ पर जाके अगर मेल वगैरह सबमिट किया अच्छी बात है। दूसरा है तुमने जो भी फ़ोन में हैक वगैरह लगाया है, पैनल वगैरह, एन एस टूल वगैरह यूज़ किया है, उसको पूरी तरीके से डिलीट करना है। डिलीट मतलब ऐप डिलीट करने के बाद उसका जो फाइल रहता है ये फाइल मैनेजर के अंदर रह जाता है। सो तुम लोगों को फाइल मैनेजर के अंदर जाने के बाद ये चेक करना है कि वो एन एस टूल नाम से कोई भी फाइल वगैरह तुम्हारा फ़ोन में अभी भी है या नहीं। अगर नहीं है तो समझ लो थोड़ा बहुत सेफ हो तुम, अगर रह जाता है तो तुम लोग उसको तुरंत डिलीट कर लेना, ठीक है। तीसरी बात, अभी के टाइम पे बहुत सारे लोग मैंने देखा है फ्री फायर में खेलते हैं, नॉर्मल वाला जो फ्री फायर है। अगर तुम लोग भी नॉर्मल फ्री फायर में गेम खेलते हो तो उसको अनइंस्टॉल मत करना, बट प्ले स्टोर से आज, ठीक है, छः बजे के बाद, मतलब इवनिंग छः बजे या पाँच बजे के बाद जैसे ही मेंटेनेंस ब्रेक से पूरी तरीके से हट जाएगा उसके बाद फ्री फायर मैक्स को प्ले स्टोर से जाके अपडेट करना। अगर तुम लोगों के पास पहले से है तो उसको अपडेट करना एंड पहले से अगर नहीं है तो उसको इंस्टॉल करना। क्योंकि मैं एक चीज़ मैं बता दूँ, फ्री फायर जो है ये हम लोग अदर साइट से उसको इंस्टॉल करते हैं। एंड फ्री फायर मैक्स जो है ये ऑफिशियल साइट से हम इंस्टॉल करते हैं। सो इसीलिए जेन्युइन हमेशा यूज़ किया करो, फ्री फायर मैक्स को इंस्टॉल करना, ये तीन चीज़ तुम लोगों को फॉलो करना चाहिए। एंड गाइज और एक चीज़ मैं बता दूं, अगर हेल्प सेंटर में तुम लोगों को कुछ इस तरीके से रिप्लाई मिल जाता है, congratulation dear survivor your ID unban soon OB39 update, तो समझ लो तुम्हारा अपडेट के अंदर अनबैन हो जाएगा। बेसिकली हेल्प सेंटर में कुछ अलग मेल मिलता है, मेरे पास अभी वो नहीं है, ये मुझे मेल्स के थ्रू मिला था, ठीक है, जो मेल होता है मेल के थ्रू मुझे मिला था। सो इसीलिए मैं तुम लोगों को गिरीना फ्री फायर का जो ऑफिशियल मेल है, मेल मैंने तुम लोगों को प्रोवाइड कराया था, क्योंकि मुझे पता है अभी का टाइम पे आईडी अनबैन हो रहा है। अभी बहुत सारा अकाउंट इस अपडेट के अंदर अनबैन करा रहा हूँ। एंड तुम लोगों को पता है जितने भी मेंबर्स वगैरह है मेरे चैनल का, ठीक है, उन लोगों के लिए भी गुड न्यूज़ वगैरह है, पाँच छः लोगों का आईडी अनबैन हो जा रहा है। तो तुम लोग टेंशन मत करो। एंड आज छः बजे के बाद या चार बजे के बाद एक वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो में मैं तुम लोगों को बता दूंगा इस अपडेट के अंदर कितना आईडी अनबैन हुआ है। सो तुम लोग रेडी रहना। एंड जिन जिन का आईडी अनबैन नहीं हो रहा है, ठीक है, उस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे किस तरीके से तुम लोग मेरे से बात कर सकते हो। नंबर वगैरह मैं सेंड करूंगा अपना व्हाट्सअप नंबर, जिनका आईडी अनबैन नहीं हो रहा है बस वो लोग मैसेज करना, बाकी कोई भी मैसेज मत करना। तो आई होप कि तुम लोगों को समझ में आ गया। आज सब लोग रेडी रहना, पाँच बजे या छः बजे और एक वीडियो का नोटिफिकेशन तुम लोगों को मिल जाएगा। सो इसी के साथ साथ इस वीडियो करते हैं आप पर एंड, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।